दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि यहाँ पर अगर आप कहीं काम करते हैं या फिर कहीं भी आपका पैसा फंसा हुआ है तो फिर कैसे आप अपना पैसा यहाँ पर कानूनी तरीके से वापस पाएंगे। यहाँ पर कई बार आपका पैसा नहीं मिलता है और आप कोर्ट का चक्कर लगाते हैं तो जितना पैसा है उससे अधिक ही पैसा आपका केस लड़ने में ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों, इसे अगर आप जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोग के लिए अपलोड करूं तो फिर आप लोग को उस वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। आपका पैसा कहीं भी फंसा हुआ है, अगर आप बिजनेसमैन हैं, आपका पार्टी ही कोई पैसा फंसा कर रखा है, या फिर ज़्यादातर केसेज में यह होता है कि आप कहीं पर काम करते हैं, आपका जो मालिक होता है वह पैसा नहीं देता है, तो कहीं भी आपका पैसा फंसा हुआ है, आपको चाहिए कि आप सबसे पहले यहाँ पर बातचीत का रास्ता अपनाएं। यहाँ पर अगर आपसे बात वह नहीं कर रहा है तो आप उसे मेल करें, आप व्हाट्सएप का सहारा ले सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, या फिर किसी मीडिएटर के थ्रू आप उनसे बात करें। कई यहाँ पर अगर आप किसी मीडिएटर का सहारा लेते हैं तो कई बार वे अपना प्राण प्रतिष्ठा बचाने के लिए, अपना इज्जत बचाने के लिए आपका पैसा वापस कर देते हैं। लेकिन आप यहाँ पर बातचीत करके थक चुके हैं, वह पैसा नहीं लौटा रहा है, तो फिर यहाँ पर सेकेंड स्टेप आपके पास बचता है कि आप पुलिस थाने में जाएँ, आप पुलिस थाने में एक शिकायत लिख कर पुलिस को दें। फिर यहाँ पर पुलिस का ड्यूटी बनता है कि वह आपके कंपनी से बात करे। लेकिन अगर पुलिस थाने में आप जाते हैं, आपकी बात नहीं सुनी जाती है, आपका जो कंपनी है उसका पहुंच ऊपर तक है, तो फिर इस सूरत में आप ज़िले के एसपी यानी पुलिस उप सुप्रिटेंडेंट के पास कंप्लेन कर सकते हैं। फिर एसपी साहब का ड्यूटी बनता है कि वे थाने को निर्देश दें, लेकिन वहाँ पर भी कंप्लेन करने के बावजूद भी कुछ नहीं होता है, तो फिर यहाँ पर आपके पास तीसरा विकल्प बचता है कि आप यहाँ पर किसी वकील के पास जाएं और लीगल नोटिस उसे भिजवाएं। यहाँ पर लीगल नोटिस में आमतौर पर पंद्रह दिनों का समय आपका वकील देता है और अगर पंद्रह दिनों के भीतर वह पैसे का भुगतान नहीं करता है तो फिर आप यहाँ पर संबंधित न्यायालय में केस फाइल कर सकते हैं। आपके पास यहाँ पर लीगल नोटिस है और आपने वहाँ काम किया, उसका ऑफर लेटर या पहले आपका सैलरी अकाउंट में आया था, जो भी यहाँ पर प्रूफ है आपको कोर्ट में लगाना होता है। तो मेरा ओवरऑल यहाँ पर कहने का मतलब यही है कि अगर आपका पैसा फंसा हुआ है तो सबसे पहले आपको बातचीत का रास्ता अपनाना चाहिए। फिर भी अगर पैसा आपका वापस नहीं मिलता है तो फिर आपको पुलिस कंप्लेन करना चाहिए और अगर पुलिस कंप्लेन करने पर भी कुछ नहीं होता है, पुलिस सुस्ती दिखाती है, तो फिर आपको वकील के पास जाना है और उसके बाद उसे लीगल नोटिस भिजवाना है। और अगर लीगल नोटिस भेजने के बावजूद भी यहाँ पर जो वकील लीगल नोटिस में समय दिया है, अगर उस समय के भीतर वह पैसा नहीं देता है तो फिर आपको कोर्ट में केस फाइल करना है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई भी सवाल है तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर यूज़र नेम है Pritesh one five eight four. आप हमें फॉलो करें, मैसेज करें और अगर फ़ोन से बात करना है तो फिर इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट बुक कर लें। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी जरूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।